दोस्तों, Australia बेस्ट कंट्री है टू वर्क इन 2024। इसके बहुत सारे रीजन है। यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट प्रकार के वीजा है, जैसे सब क्लास 482, जिससे आपको जल्दी बुलाया जा सकता है। बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज है एंड ऑलमोस्ट ऑल सेक्टर्स में अवेलेबल है। यहाँ का क्लाइमेट भी अच्छा है। यहाँ पे जॉब के लिए अप्लाई करना बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रोसेस है और यहाँ पे आपको पीआर 2 से 3 साल में मिल सकती है। अब इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे स्पेसिफिक एग्जाम्पल्स कि क्यों आपको Australia में मूव होना चाहिए, क्या क्या वीजा अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल है, कौन से कौन से ऐसे जॉब है जो हाई डिमांड में है और इन jobs के लिए अप्लाई कैसे करना है। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। बाय द वे, अगर आप इस चैनल में नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए, क्योंकि इस टाइप के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलते रहेंगे जो आपको हेल्प करेंगे अब्रॉड में सेटल होने के। मैं visa information, online earnings and finance के ऊपर वीडियोस बनाते रहता हूँ। और अगर आपको शॉर्ट वीडियोस एंड रील्स देखना पसंद है तो मेरे यूट्यूब शॉर्ट्स भी अवेलेबल है और इंस्टाग्राम में भी मैं रील्स डालते रहता हूँ। और अगर आपको कोई भी पेड सर्विसेज चाहिए जैसे पर्सनल टॉक या काउंसलिंग या आपको सीवी एंड कवर लेटर बनवाना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे अप्रोच कर सकते हो। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है limitless mayank zero one. तो दोस्तों, अब हम चालू करते हैं कुछ स्पेसिफिक एग्जांपल्स से कि Australia में ही आपको क्यों काम करना चाहिए। दोस्तों, Australia की अभी one of the highest minimum wages चल रही है, 21.38 Australian dollars per hour, जो कि डेवलप्ड कंट्री में भी वन ऑफ द हाईएस्ट है। According to OECD better life index, Australia number 1 है वर्क लाइफ बैलेंस के एस्पेक्ट में। यहाँ का क्लाइमेट भी बहुत अच्छा है और यहाँ का सोशल सेफ्टी नेट भी बहुत अच्छा है, मतलब आपको गवर्नमेंट की तरफ से अच्छा सपोर्ट मिलेगा, डाइवर्सिटी मिलेगी jobs में, मतलब लगभग हर प्रकार के jobs अवेलेबल है। यहाँ पे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी बहुत हाई है, क्योंकि आपको यहाँ पे फ्री हेल्थ केयर मिलता है, बच्चों की फ्री एजुकेशन रहती है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत स्ट्रांग है और यहाँ पे आपको वेजेस बहुत अच्छी मिलती है। एक एवरेज ऑस्ट्रेलियन की वीकली वेजेस 1700 ऑस्ट्रेलियन डॉलर है। This makes it more attractive. अब गाइस, हम ये समझ लेते हैं कि कौन सी कौन सी वीजा अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल है Australia में। कुछ वीजा बहुत ही फेमस है, जैसे स्किल्ड इंडिपेंडेंट वीजा, मतलब सब क्लास 489। इसमें skilled वर्कर खुद को नॉमिनेट कर सकते हैं बिना कोई स्पॉन्सर के। इसके लिए आपका ऑक्यूपेशन स्किल्ड ऑक्यूपेशन लिस्ट मतलब एसओएल में आना चाहिए और आपको एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करना पड़ता है। Second is skilled nominated visa, मतलब सब क्लास 190। अगर आपको कोई भी अक्रेडिटेड ऑस्ट्रेलियन एम्प्लॉयर नॉमिनेट कर देता है या जॉब दे देता है तो आपको ये वीजा से बुलाया जा सकता है। इसकी भी रिक्वायरमेंट सेम है, आपका काम स्किल्ड ऑक्यूपेशन लिस्ट में होना चाहिए और आपको मिनिमम रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करना है। नेक्स्ट इज सब क्लास 186। इसमें एम्प्लॉयर आपको डायरेक्टली नॉमिनेट कर सकता है to work in Australia, even if अगर आपका ऑक्यूपेशन स्किल्ड ऑक्यूपेशन लिस्ट में नहीं है। फोर्थ, और ये सबसे इंपॉर्टेंट वीजा है अभी करंट सिनेरियो में, सब क्लास 482। इसको हम टेम्पररी स्किल शॉर्टेज वीजा भी बोलते हैं। इसमें कोई भी एम्प्लॉयर आपको टेम्पररी वर्क के लिए बुला सकता है। ये एक फास्ट ट्रैक प्रोसेस है। इसमें भी आपको एम्प्लॉयर से जॉब ऑफर लेटर लेना पड़ेगा। नेक्स्ट इज सब क्लास 417, जिसको हम बोलते हैं वर्किंग हॉलीडे वीजा। ये वीजा उन लोगों के लिए जिनकी एज 18 से 30 के बीच में है और अभी कुछ एलिजिबल कंट्रीज ही है इस वीजा के लिए। इस वीजा से भी आप up to 12 months Australia में जाके काम कर सकते हो। दोस्तों, अब हम ये समझ लेते हैं कि कौन से कौन से ऐसे जॉब है जिसकी डिमांड सबसे ज्यादा है। Number one, health care workers. Health care workers की बहुत ज्यादा स्किल शॉर्टेज है, तो अगर आप नर्सेस, केयर गिवर्स या आप किसी भी प्रकार के डॉक्टर हो तो आपको जॉब बहुत जल्दी मिल सकता है। तो आपको जरूर ट्राई करना चाहिए अगर आप हेल्थ केयर सेक्टर में कुछ भी काम कर रहे हो। इंडिया से बहुत सारे लोग Australia में जाते रहते हैं, स्पेसिफिकली केरला, मुंबई या दिल्ली से। सेकंड, सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स या आईटी प्रोफेशनल्स। अगर आप किसी भी प्रकार के इंजीनियर हो या टेस्टर हो, cyber security, game development, web development, crypto currency, prompt engineer, किसी भी प्रकार के आप इंजीनियर हो सॉफ्टवेयर रिलेटेड, तो आपको बहुत जल्दी जॉब मिल सकता है। Third is construction and trade job. तो अगर आप कंस्ट्रक्शन रिलेटेड कुछ काम कर रहे हो, जैसे site supervisors, construction helper, plumber, carpenter, furniture assembler, tile fitters, in fact इसमें इलेक्ट्रीशियंस भी आते हैं। फोर्थ इज टीचर्स. दोस्तों, टीचर्स की बहुत ज्यादा डिमांड है। अगर आप किंडरगार्टन टीचर या प्राइमरी स्कूल टीचर हो तो सबसे ज्यादा आपकी डिमांड है। तो अगर आप इंडिया में किसी भी प्रकार के टीचर रह चुके हो तो आपको बहुत जल्दी जॉब मिल सकता है, प्रोवाइडेड आपको सही तरीके से अप्लाई करना है। Fifth, farmers and field job. दोस्तों, फार्म रिलेटेड बहुत सारे काम रहते हैं। Farm keeper, beehive keeper, farm technician, tractor operators, horticulture, gardener, हर प्रकार के काम अवेलेबल है। तो अगर आप इंडिया में फार्मर रह चुके हो या आपको फार्म रिलेटेड वर्क आता है तो आपको ये काम आसानी से मिल सकता है। Next is management and professional jobs. तो दोस्तों, प्रोफेशनल में अकाउंटेंट आ जाते हैं, book keepers, cashier, sales representative, customer service representative, या आप मैनेजमेंट लेवल वर्क में जा सकते हो, जैसे project manager, customer service executive, sales executive, store manager, regional manager, operations manager, हर प्रकार के प्रोफेशनल एंड मैनेजमेंट वर्क भी है। इसके अलावा भी बहुत सारे वर्क है, जैसे अगर आप हेयर कटिंग सैलून चला रहे हो, पेडिक्योर मैनिक्योर आपको आती है, टेलर हो, mechanic, carpenter, electrician, plumber, AC technician और भी बहुत सारे प्रकार के काम है। अब दोस्तों, हम ये समझ लेते हैं कि आपको इन jobs के लिए अप्लाई कैसे करना है। तो आपको स्क्रीन पे बहुत सारी वेबसाइट दिख रही है, आप इन सब वेबसाइट्स पे अप्लाई कर सकते हो। इनिशियल में आप दो वेबसाइट्स में ट्राई करिए, जोरा एंड सीक, क्योंकि ये दोनों लोकल वेबसाइट्स है और इनमें काफी सारी वैकेंसीज निकलती रहती है। अब दोस्तों, सबसे पहले आप ये समझिए कि इन सभी jobs के लिए अप्लाई अगर आपको करना है तो आपके पास एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का सीवी एंड कवर लेटर होना चाहिए, जो कि प्रोफेशनल मैनर में बना हो, क्योंकि कॉम्पिटिशन बहुत है, आपका सीवी कीवर्ड फ्रेंडली होना चाहिए। अप्लाई अगर आप सही तरीके से करोगे तभी आपको रिजल्ट मिलेगा, और जब आप जॉब को अप्लाई करना चालू करोगे तो आपकी रियल एक्सपेक्टेशन होनी चाहिए। कोई भी फास्ट ट्रैक वर्क परमिट की प्रोसेस रहती है उसमें दो से तीन हफ्ते लग सकते हैं, और जो नॉर्मल वर्क परमिट रहता है Australia में उसमें वन से थ्री मंथ्स तक लग सकता है। और आपको जो एम्प्लॉयर हायर कर रहा है वो आपके बिहाफ पे वर्क परमिट इनिशिएट करता है, तो आपको सबसे पहले जॉब ऑफर लेटर लेना है एम्प्लॉयर से। इसी वजह से Australia में काफी लोग जा रहे हैं।
और आपको Australia में जरूर ट्राई करना चाहिए। ऑब्वियसली अगर आप अप्लाई करोगे तभी आपको रिजल्ट मिलेगा, थोड़ा एफर्ट तो आपको लगेगा। एंड दोस्तों अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा जब भी मेरा कोई वीडियो अपलोड होता है। मैं visa information, online earnings and finance के ऊपर वीडियोस बनाते रहता हूँ। और अगर आपको शॉर्ट्स एंड रील्स देखना पसंद है तो मेरे इंस्टाग्राम शॉर्ट्स भी अवेलेबल है और आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो टू कंज्यूम द रील्स. और कोई भी पेड सर्विसेज चाहिए उसके लिए भी आप मुझे इंस्टाग्राम पे अप्रोच कर सकते हो। मेरे इंस्टाग्राम आईडी है limitless mayank zero one. So I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। That's all for this video. I wish you all the best and see you in the next video.